नमस्कार दोस्तों, हिंदी को चैनल पर आप सब का स्वागत है इस वीडियो में हम क्रिस्मस पर दस वाक्य का नीबन लिखेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिए और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पहला वाक्या है क्रिस्मस इशू के जन्म का सम्मान करने वाला एक वाशिक त्योहार है दूसरा वाक्या है यह 25 दिसंबर को व्यापक रूप से मनाया जाता है तीसरा वाक्या है इसे ईसा मसीह की पर्व की रूप में भी जाना जाता है प्रूप में भी जाना जाएब लूप में त्योहार जाएब लूप में उला जाएब लूप में पर्वापकों से नाएब रूप में उलाएब लूप चौथा वाक्य है यह विशेश रूप से इसाईयों के लिए एक बहुत ही महत्वपुन त्योहार है पाँचवा वाक्य है इस दिन सैंटा क्लॉस के द्वारा उपहार वितरित करनी की एक पुरानी परंपरा है च्छठा वाक्य है ऐसा माना जाता है कि सैंटा रात में हर घर में आता है और बच्चों को उपहार देता है साथ्वा वाक्य है यहाँ परिवारों और दोस्तों के लिए एक साथ आने का समय है परिवारों पर दोस्तों के लिए एक समय है अगला वाक्य है हार्दिक संदेशों के साथ क्रिस्मस कार्ड का आदान प्रदान करना एक आम परंपरा है अगला वाक्य है इस दिन हर तरफ उत्षब होता है अगला वाक्य है आखरी वाक्य है यह त्योहार, प्यार, आनन्द और सद्भावना का एक त्योहार है जो दुनिया भर के लोगों के लिए खुशी लाता है